जय हिंद साथियों, MIND4 Academy में आपका स्वागत है। और आज ही 10 तारीख को 10 आठ 2022 ताजा ताजा खबर यह है कि आपकी एसएससी 2022 दिल्ली एसआई और CAPF सब इंस्पेक्टर जीडी में आपकी वैकेंसी आ चुकी है। तो आज मेरे सामने मतलब पीछे जो आपके बोर्ड के पीछे दिख रहा होगा, ये NOTIFICATION अभी आज से ही स्टार्ट हुआ है। तो बिल्कुल शाम में ही आपका NOTIFICATION आ चुका है। तो बिल्कुल जो लोग कल रक्षाबंधन का त्योहार मनाने जा रहे हैं उनके लिए फिर से एक नया सौगात है एसएससी के तरफ से, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो मैं आपको पूरा डिटेल में बता दूं, वैकेंसी में आपका जो है 4390 ये वैकेंसी अभी आई है, जिनमें से अगर हम फॉर्म स्टार्ट की बात करें तो वो हमारा स्टार्ट होगा 10 आठ 2022, मतलब आज से ही फॉर्म का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। और हाँ, आखिरी डेट जो है वो है आपका 30 आठ 2022, उससे पहले फॉर्म बिल्कुल आप फिल कर लें। और मैं एक चीज और बता दूं कि इसका जो एग्जाम का अगर देखा जाए जो डेट है वो एग्जाम का डेट होगा आपका नवंबर 2022। तो मैं पूरा पैटर्न पूरा डिटेल में बता दूं कि एक्चुअल में ये यहां पर क्या-क्या पूछा जाएगा पेपर में, पैटर्न एग्जाम का क्या होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें रीजनिंग जो आएगा वो आपका 50 मार्क्स के होंगे और 50 क्वेश्चन आपके रहेंगे, मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका और यहां पर आपका मार्क्स हो गया। उसके बाद अगर मैं मैथ्स की बात करूं वो भी आपका 50 होगा और 50 किसके नंबर के होंगे। इंग्लिश आपकी 50 होगी और 50 नंबर का होगा मार्क्स। और उसके बाद जनरल अवेयरनेस की बात करें तो वो भी आपके कितने नंबर के होंगे, 50 नंबर के। टोटल 2 घंटे का कंपोजिट टाइम मिलेगा, उनमें से आपको जो होगा 200 क्वेश्चन का आपका टेस्ट होगा। तो बिल्कुल आप लोग तैयार रहिए, बहुत ही ये जबरदस्त आपका गोल्डन चांस है, तो फिर चूकना नहीं है। और इस बार राखी का त्योहार का एक सबसे बड़ा धमाका बोल सकते हैं। और जिस तरह से गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि हमें हर हाल में 2024 से पहले ही, बल्कि एक साल के अंदर उनको 10 लाख के आसपास वैकेंसी लाने, और ये कहीं ना कहीं लग रहा कि गवर्नमेंट अपने प्रॉमिस के तरफ बढ़ती हुई जा रही है, तो फिर अपनी तैयारी को बिल्कुल MIND4 Academy के साथ डिजिटल उड़ान दे सकते हैं। अब मैं बात करूं कि इसमें एसआई की अगर मैं बात करूं तो दिल्ली एसआई की अगर हम बात करें तो मेल का 228 निकला, फीमेल का 112 है। उसके बाद इसी को अगर मैं एसआई सब इंस्पेक्टर अगर मैं CAPF की बात करें, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स होता है, आर्म्ड पुलिस फोर्स, और इसकी वैकेंसी अगर टोटल देखा जाए तो 3960 है। और इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो 4390 वैकेंसी होती है। तो बहुत मस्त वैकेंसी है, वो भी आप डायरेक्ट डबल स्टार बोलते हैं ना, एसआई बनने वाले हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सभी लोग बने रहिएगा। मैं आपको थोड़ा सा और इसका डिटेल में बता दूं, फॉर्म भरने का जो डेट है, हो सकता है आपको नहीं दिख रहा होगा, बट मैं इतना क्लियर बता देता हूं कि यहां पर अगर हम डेट की बात करें तो डेट जो हमारे पास होगा इसमें जो दिया रहेगा, तो उसके लिए आप बिल्कुल तैयार है कि डेट हमने यहां पर मैं आपको मेंशन कर देता हूं कि कैसे आपका डेट रहेगा और क्या इसका पैटर्न रहेगा। तो आपके पास दिया है लास्ट डेट जो ऑनलाइन का ऑफलाइन जनरेशन होगा वो तीस आठ तक का होगा और 10 तारीख से तीस आठ तक फॉर्म भराएगा और ये पूरा डेट मेंशन है। और नवंबर 2022 को इसका क्या होगा, पेपर होगा। अब अगर मैं इस और डिटेल की मैं आपको लेके चलूं तो मैं बता दूं इसकी सैलरी भी बहुत शानदार होती है, सिलेबस भी बहुत सिंपल होता है और सैलरी अगर देखा जाए तो 35,400 से स्टार्ट होता है, जो लगभग एक लाख बारह हजार चार सौ तक ये जाता है। तो सैलरी अगर देखा जाए CAPF का वैकेंसी में बहुत शानदार है, जिसमें पारा मिलिट्री भी होते हैं, ये सारी चीजें आपके पास इसमें दिया जाता है, ठीक है। लेवल सिक्स की अगर हम बात करें दिल्ली पुलिस का मेल फीमेल, तो इसमें पूरी तरह से आता है। जीडी कहाँ, CAPF में। अब अगर मैं एज की अगर मैं बात करूं तो एज भी आपके पास जो अलग-अलग एज दिया गया, तो 30 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए और ओबीसी 33 साल, उसके बाद 35 साल एससी एसटी के लिए ये डेट दिया। तो मतलब आपकी एज 30 ईयर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए फॉर्म फिल करने का। तो एज भी आपको मैंने पूरा आपको डिटेल में बता दिया। दूसरी चीजें मैं अगर मैं बात करूं तो पैटर्न भी हमने एक एक करके बता दिया और बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं। और सीधी सी बात है, ये गोल्डन चांस आप कभी भी चूकिएगा नहीं। और साथ में ये भी हम बता दें, हमारे MIND4 Academy पर आज रात अगर आप अगर ऑफर ले रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं आज दस आठ दो हजार बाईस, तो 12 बजे के बाद से हमारा 11 अगस्त हो जाएगा। तो 11 अगस्त को हम धमाकेदार आपके लिए शुरुआत लेके आ रहे हैं। और एसएससी का आप कोई भी कोर्स अगर परचेज करते हैं हमारा फाउंडेशन, तो वो कोर्स मात्र आपको एक सौ एक रुपए में, केवल एक सौ एक रुपए मिलेगा। लेकिन याद रखिएगा ये केवल 24 घंटे के लिए उपलब्ध है। तो जितना भी हमने ये notification दिया इसको पूरा डिटेल में हम लोग लेके आपको बताए हैं, इसको बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, ये सारी चीजों पर आपको क्या करना ध्यान में रखना, ठीक है। तो कैसा रहा notification बिल्कुल बताइएगा और मस्त लगातार तैयारी करिए और MIND4 Academy इसी तरह नए नए अपडेट आपको देते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।